हेलो गाइस, मैं रश्मि हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। तो आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही यूनिक तरीके से मिर्ची का पकौड़ा, बिल्कुल डिफरेंट और बिल्कुल यूनिक। तो आप बने रहिए khana khazana by Rashmi के साथ। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो उसके लिए लिया है मैंने हरे वाले मिर्चे। तो मैंने इसको अच्छे तरीके से धुल लिया था और एक कपड़े की मदद से इसको अच्छी तरीके से पोंछ लिया था। तो इसको रख देंगे साइड में और तैयार करेंगे इसकी फिलिंग। तो फिलिंग के लिए लिया है मैंने 2 आलू, जिसको मैंने पहले से ही कद्दूकस किया हुआ है। अब हम इसमें ऐड करेंगे कुछ मसाले। तो मसालों के लिए पहले हम ऐड करेंगे इसमें चाट मसाला 1 चम्मच के नियर। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लाल मिर्ची पाउडर। फिर हम इसमें ऐड करेंगे कटी हुई बारीक मिर्ची हरी वाली। अगर आपको तीखा कम पसंद है तो आप हरी वाली मिर्ची मत डालिएगा। और इसमें फिर हम लास्ट में ऐड करेंगे बहुत सारा धनिया। तो धनिया में बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में डालना है। अब हम इसमें डालेंगे नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार ऐड करना है। फिर हम इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसका एक परफेक्ट डो बना लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारी फिलिंग हो गई है तैयार। तो अब हम मिर्ची के बीज को निकालेंगे। तो हम ना मिर्ची के बीज को निकालने के लिए पहले चाकू से एक साइड में चीरा मारेंगे और अंदर के पार्ट को निकाल लेंगे और कुछ बीज को भी निकाल लेंगे। और दूसरे साइड से हम जो गोल शेप में बनेगा तो उसमें हम चाकू से धीरे धीरे घुमा के उसके अंदर के पार्ट को निकाल लेंगे। और जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं तो जो चीरा वाला पार्ट होगा वो कुछ इस तरह होगा और जो गोल वाला होगा कुछ इस तरीके से होगा। तो अब हम इसमें फिलिंग को अच्छी तरीके से फिल कर देंगे। तो बस इसी तरीके से हम सारे मिर्ची को अच्छी तरीके से भर लेंगे। और फिर हम लेंगे एक सादा वाले आटे का गोला और फिर उसे हम रोटी की तरह अच्छी तरीके से बेल लेंगे और फिर हम इसे चाकू की मदद से लंबा लंबा कट कर देंगे। ऐसे ही हम बीट रूट में गुथा हुआ आटे का भी एक रोटी बनाएंगे और उसे चाकू की मदद से लंबा लंबा कट कर देंगे। तो ये जो मैंने लंबी लंबी सी पट्टी कट की हुई है उसी से हम मिर्ची को अच्छी तरीके से कवर करेंगे और हम इसे कोन का शेप देंगे। तो ये दोनों तरीके के आटे मेरे फ्रिज में रखे हुए थे, तो मैंने सोचा क्यों ना इसे यूज़ किया जाए और इसका कुछ यूनिक सा बनाया जाए। तो मैंने फिर इस तरीके का बनाया मिर्ची का तो ये मुझे खाने में भी काफ़ी टेस्टी लगा। तो फिर मैंने सोचा क्यों ना इसे दोबारा बना के शेयर किया जाए। तो मैंने अब Mirchi को तैयार कर लिया है। अब हम इसे तेल में तलेंगे। तो मैंने गैस पे पहले से ही कढ़ाई चढ़ा दिया था और तेल हमारा अच्छे तरीके से गर्म हो गया था। अब हम इसको आराम से तलेंगे, हर तरफ से पलट पलट के घुमा के इसको अच्छी तरीके से तल लेंगे। और साथ ही हमें गैस की फ्लेम को मीडियम करना होगा और कलछी से इसे प्रॉपर इसे पलटते रहना होगा, जिससे ये क्रंची और क्रिस्पी हो और इस पर जो सादे वाले आटे पे है वो थोड़ा गोल्डन कलर का हो जाएगा। तो समझ लीजिए हमारा Mirchi और जो आटे का स्ट्रिप लगा हुआ है वो अच्छी तरीके से पक चुका है। और फिर उसके बाद हम गैस को कर देंगे ऑफ और फिर इसे हम तेल से निकाल लेंगे बाहर। तो ये रेसिपी आप इवनिंग के नाश्ते में भी बना सकते हो या फिर आपके यहाँ कोई मेहमान आया है तो उसको भी आप खिला सकते हो। तो ये बहुत अच्छी रेसिपी है और खाने में भी काफ़ी टेस्टी है। तो अगर ये आपको रेसिपी पसंद आएगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और टेस्टी लगेगी बनाने के बाद तो कमेंट तो ज़रूर से ज़रूर कीजिएगा, बताइएगा कैसी लगी। Thank you for watching my video.